नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं next nine news. हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की, जहां पर निकाय चुनाव से पहले या फिर कहिए कि लोकसभा चुनाव से पहले इस तरह के आरोप प्रत्यारोप के साथ साथ जुबानी जंग चलती रहेगी जब तक आचार संहिता यहां पर लगती हुई नजर नहीं आएगी। और उसके बाद लोकसभा का चुनाव है, तो यानी कि जो सियासी मैदान में जिस तरीके से लगातार मंत्री एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, ऐसा दौर लगातार चलता रहेगा। ताजा तरीन मामला है akhilesh yadav की पार्टी समाजवादी को लेकर। कहा गया है कि समाजवादी पार्टी की जो मान्यता है उसे रद्द कर दिए कर दिया जाना चाहिए। आखिर मसला क्या है पूरा वो आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल आपको यह भी बताते चले कि swami prasad maurya की वजह से लगातार akhilesh yadav की फजीहतें बढ़ रही हैं। क्या वाकई में ऐसा कुछ है या फिर अगर पार्टी की बात करी जाए तो इससे पार्टी को एक नकारात्मकता ही सही लेकिन प्रचार होता हुआ नजर आ रहा है। आपका पूरा मामला बताते चलें। फिलहाल न सिर्फ समाजवादी पार्टी लेकिन उसके अलावा राष्ट्रीय जनता दल यानी कि आर जे डी की जो सदस्यता है चुनाव आयोग में उसको रद्द करने की मांग की गई है और ये पत्र जो है वो विश्व हिंदू परिषद की ओर से लिखा गया है। आपको बता दें कि इसमें क्या कुछ कहा गया है। आपको बता दें कि वेब के केंद्रीय कार्याध्यक्ष आलोक कुमार ने ये जो है बताया है और इस संबंध में समय लेने के लिए मुख्य चुनाव आयोग आयुक्त को पत्र भी भेजा है और कहा गया है कि उन्नीस सौ इक्यावन एक्ट की धारा उनतीस ए में इस तरीके की बातें की गई हैं, जिसमें बताया गया है कि चुनाव आयोग को बताएगा कि हर राजनीतिक दल को अपनी पार्टी के मेमोरेंडम के प्रावधानों में विश्वास रखते हुए पंथ निरपेक्षता और लोकतांत्रिक सिद्धांतों का निष्ठा के साथ पालन करना चाहिए। यानी कि स्वामी प्रसाद swami prasad maurya ने जिस तरीके से रामचरितमानस पर बयान दिया था उसे प्र, प्रतिबंधित करने की मांग की और उसके साथ साथ सहयोगियों के मानस के पवित्र पन्नों को जलाने से भारत के जो नागरिक हैं उनकी भावनाओं को आहत पहुंचा, इस तरीके की बात जो है वो की गई थी। विहिप ने राजद यानी कि राष्ट्रीय जनता दल की जो मान्यता है उसको रद्द करने की मांग की। उन्होंने कहा कि राजद के नेता और बिहार के शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर ने भी रामचरितमानस पर जो टिप्पणी की है वो काफी गंभीर की है। यानी कि पूरा मामला अगर देखा जाए तो swami prasad maurya से जुड़ा हुआ है और लगातार हम देख रहे हैं कि तमाम बयानों के बाद भी अडिग नजर आ रहे हैं शिवपाल यादव और akhilesh yadav. उन्होंने कहा कि ये व्यक्तिगत बयान है, पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है और इस मामले को फिलहाल ज्यादा तूल नहीं दिया जा रहा है। लेकिन अगर हिंदू दलों की बात करी जाए तो वो नहीं चाहते कि मामला जो है वो शांत हो और कहीं ना कहीं चुनाव में फायदा लेने की कोशिश की जा रही है। तो आपका क्या सोचना है कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। देखते रहिए next nine news. नमस्कार।